जै गुरुजी संगर जी ओम नमस्षिवाई शिब जी सदसाहाई ओम नमस्षिवाई गुरुजी सदसाहाई संगर जी जै गुरुजी शुकराना गुरुजी आज का संगत सत्संग जो है मैं आपके साथ शेयर करने वाली हूँ अनुरादा अंटी ने मुझे बोला था कि इस सरसंग आपके साथ शेयर करूँ एक छोटा सा सरसंग है मेरा तो सरसंग शेयर करने का मकसद यह है कि आप भी इस सरसंग को सुने और आप भी गुरुजी के साथ जुड़े क्योंकि मुझे तो गुरुजी से आपके साथ सरसंग शेयर करती हूँ तो बात ऐसी है संगर जी कि मैं गुड़ गाओं में जॉब करती थी उससे पहले मैं चंडिगर जॉब करती थी मुजिक इंडस्ट्री में और उसके बाद मैं बिमार हो गई हमेशे ऐसे होता था जहां जॉब करती थी बिमार हो जाती थी कुछ ना कुछ हो आ रहता था मेरे को बहुत प्रॉब्लम रहती थी और उसके बाद फिर मुझे मैं वहाँ पे गई जहां गुड़ गाओं में जॉब करने वहाँ मुझे एक लड़की मिली प्रेंका नाम की चॉंग पे मिली मतलब मैं उसको जानती नहीं थी तो मैं पीजी डूनने गई थी फ्लाइट मिल जाए पीजी कुछ भी मिल जाए क्योंकि मुझे नीड थी और मुझे वह बोली कि आप मेरे रूम में आ जाओ एक बार देख लो मेरा फ्लाइट भी तो मैंने का चलो चलती हूं देखा फिर उसने बोला यहाँ पे न साइट पे फ्लाइट आ है तो आप वो भी देख लो तो मैंने का ठीक है तो मैं उसके हैं चल पड़ी मैंने देखा उसके रूम में तत बड़े बड़े गुरुजी के सब रूप लगे होए थे और उनके चरन सब रूप भी थे तो मैंने का यार यह गुरुजी यहाँ भी दिख गए क्योंकि उससे पहले ही यह गुरुजी मुझे काफी जगा दिख रहे थे मलब चंडिगर भी मुझे दिखते थे और फिर मैंने वहाँ पर जब रहना शुरू करा सेक्टर सतारा में सत्रा की मार्किट के पास तो वहाँ पर हम जब चाई की टपरी पर आते थे मैं और मेरा एक फ्रेंड है लड़का यश तो हम वहाँ चाई की टपरी पर ना चाई पीते थे तो मैंने जब भी देखना वहाँ एक जिम होती थी वहाँ सामने कितना बड़ा सा लगा हुआ था यलो गलर का ऐसे चोला पैना हो था गुरू जी ने तो मैं बोलती यार ये गुरू जी फिर इधर दिख रहे हैं ये कौन है ये गिंजा सा ऐसे मैं ऐसे बोलती ती लिटरली मैं जूट नहीं बोलती मैं ऐसे ही बोलती थी और उसके बाद फिर मुझे उसने बताए कैसे गुरू जी आई ठीक है होंगे मैंने ऐक्नौर कर दिया तो संगा जी मैंने फिर मेरा ऑफिस टार्ट हो गया तो मुझे daily ना जब मैंने आना जाना तो मुझे गाड़े को बिच्छे blessings always Guru जी दिखना तो मैंने ना Prankham कुछ थी उच्छाइ MALE एक्षा यार यह क्या है Guru जी Blessings always यह मुझे दिखते रहते हैं क्या चक्र है तो वो मुझे तब ही कहती थी गुरू जी ने तुझे अपने साथ जोड़ना है और मैं इग्नोर करती थी, मैं यार मैंनी बाबो बुबो को मानती क्योंकि मैं वैशन माता को बहुत मानती हूँ और बाब याली माता को मानती हूँ है तो सारी एकी लेकिन मैं माता की भक्तूँ मैंने मुझे था कि मैं माता की सिवार किसी को नहीं बोले शंकर को मैं मानती हूँ ऐसी बात नहीं है लेकिन मेरे को मा की साथ नहीं का लगी प्यारा मेरा तो मैंने का मैं उनकी इलावा किसी और को नहीं मान सकती तो वो कहती नहीं गुरुजी ने तुझे अपने साथ जोड़ना तो मैंने का यार पता नहीं होगा ऐसे मैं इग्नॉर कर देती थी रोज ऐसे महीना दो महीना ऐसे सिलसला शुरू आना जाना ओफिस में तो मुझे दूर पड़ता था तो फिर मैं ना फ्लाट से पीजी में शिफ्ट कर लिया सत्रा से से क्टर 57 शुषान्थ वाली साइड होंग कॉंग मार्केट वाली साइड मैंने शिफ्ट कर लिया तो वहाँ पे ना मेरे साथ वाले रूम में एक लड़की थी इशी वो मेरी काफ इची फ्रेंड अभी भी है तो वो भी गुरू जी को मानती थी तो कह री कि ना यह गुरू जी है कर देख मेरे पास भी है तो उसने फोन से सब रूप दिखाया मुझे मैं रहते हैं तो मैंने का यार पता नहीं को नहीं यह बार बार मुझे दिखते रहते हैं चौलो उसके बाद घर आई चुट्टी के लिए थोड़े दिन के लिए वैसे तो मुझे चुट्टी देते नहीं थे ओफिस वाले तो मैं घर आई घर पे ना मुझे गुरू जी ने मेरे घर के रूम में पापा के रूम में मैं सोई थी वहां मुझे दर्शन दिया से वाइट कलर के चोले मैं से बड़ा से थे सब रूप में खड़े सब रूप में उनन में गुरु जी दिखते रहते बार बार तो हो सकता है इसलिए मेरे मन का बहम होगा तो संगर जी मैंने इग्नोर कर दिया मैं अपने ओफिस चलेगी वापिस गुडगाओं घर से पठान कोट से और उसके बाद मेरा चलता रहा जैसे ओफिस में मेरे ओफिस में बहुत सारी प् नहीं हो मैं अब्हीं हमिया और मेरे ख led Mitte मि उसप्सक्रणब भागा बहुत सिर्ड टक थीज़ालाशू हो वह गी हैं लेकिन मैं इतनी जादा पर्शान थी संगर इसांगरें इतना कुछ हुआता थी का यहार मैं चीज़ां नहीं कर सकता कर्क्म उसक्रशार्यनीं इसशयर आगी क्योंकि जॉब में अच्छा कमारी थी इतने अच्छी सैलरी पैकेज था मेरा एकदम से वो छूट गया घरवाले मुझे बोलने लग पड़े फिर शादी का प्रैशर डान लग पड़े रिष्टेदार आके मम्मी बापा को फिर मम्मी बापा मेरे को बोलने शुरू कर किया कैसे ऐसे तो फिर संगर जी बात अभी यहां से शुरू होती है दो हजार चौवीस की अभी अभी की बात है रिसेंट जनवरी की तो मैंने गुरू जी को मतलब 25 जनवरी से मानना शुरू किया वो मैं आपको बताती कैसे तो मेरे लिए जयान में रिष्टा आया एक और उसके बात नहीं मैंने ना 25 फर्वरी से मानना शुरू किया हां उनको 25 फर्वरी से I think तो तो ना उस मेरे लिए एक रिष्टा आता है तो वो ना बाहर का लड़का था तो संगर जी वो जागरन वगारा को ने मानते और जैसे मैंने बताया मैं गुरू जी को तो मैंने अब और मैंना शुरू किया है उससे पहले मैं अपनी मा को मानती हूँ वैशन मा को तो वो गएते हम जागरन को ने मानते हैं यह पता नहीं क्या होता है ऐसे लड़के का पापा बोला ऐसे तो मैंने बोला कि आर मैं तो मतलब रह नहीं सकती इन सब चीज़ों के बिना मैं तो मान पipापा ने खाना मिया बंद कर दिया कि नहीं ये रिष्टा करना नहीं ही करना . तो मैंने मना कर दिया कि मुझे साहीं नहीं लग तो चलो पिर उसके बार बीज दिन 25 दिन होगे designer लको बहर बने संगळी app. यूट्यूब पे दिखने शुरू हो गए और उन्हें बोला मैं तेरे नाला तो चीनता ना कर रही है वो मैंने का यार ये गुरू जी तब भी मुझे दिख रहे थे अब भी दिख रहे हैं ये चक्कर क्या ये गुरू जी है कोन फिर मेरे अंदर ना ऐसा ऐसी तड़प मचीन कि नहीं यार मुझे पता करना है ये गुरू जी है कोन मैं पता करके रहूंगी तो संगा जी मैंने ना फिर मेरी जो फ्रेंड थी प्रेंका मैंने उसको फोन करा मैंने का यार ये गुरू जी कोन है मुझे बता तूने मुझे बोला था जब मैं पीजी में ऐसे अंटर करा थ तेरे रूम में मुझे लेने लगी थी पिर कि उस बताई और मैंने बता तो SPC बताया कीके कौन म्हें पूं जब मढ़ेस घुड़े पर मैंने इस्टे कौन में और मैंस में ना सिचाएगा तो और मैंने सैंचे में 1st Jan को New Year पे तो मैंने इगनore कर दिया मैंने मानती बाब भुबो को तो फिरीशी ने मुझे का कि तो एक बार चाय का भुग लगा क्या है पता गुरु जी तेरे से चाय का भुग मांग रहे हूँ तो मैंने का यार मैं चाय का भुग कैसे लगा हूँ मेरे पास तो गुरू जी का कोई सबरूप भी नहीं है तो कहरी तू ना फोन पे ही लगवा दे फोटो पे ठीक है तो संगर जी मैं मैंने उनको भोग लगाया लेकिन चाय में चीनी नहीं डाली पता नहीं गुरू जी की कोई मैं मागी मुझे नहीं पता इस चीज का तो संगर जी मैंने चाय का भोग लगाया उनको मंतर चाप करके जै गुरू जी की बोलके तो वो चाय फिर मैंने पी ली जब मैं पीने लगी मैं देखा चाय में तो मैंने नहीं डाला वह मैंने तो मैंने का सोरी गुरू जी मेरे को तो पता नी था तो मुझे चाय बनाने भी न Minhा आती थी तो मैं इतनी excitement मैं चाय बनाई कि मुझे पता ही न चला क्योंकि मैंने बहुत मभीरिकल्स देखे थे गुरुजी के उनी के यूट्यूब से तो वहीं पे मैंने एक टिमसी अंटी है अनवादा अंटी के ही घर के पास रहती है तो उनका मैंने ससंग देखा था तो मैं बहुत इंस्पाइर हुई थी उससे तो उसके बाद मैं इतनी परशान थी तो मैंने ना फिर मैं सोच रही थी कि आई यह जल्द परशाद मिल जाए क्योंकि मेरी हल्थ भी ठीक नहीं रह रही थी पहले जॉब चलीगी फिर ऐसे शादी का कलेश ओन लग पड़ा घर पे और बिमार तो मैं पहले से यह रह रही थी तो मैं बहुत परशान थी तो मेरी मम्मी बहुत परशान होगी थी मेरी मम्मा कटर रादा स्वमी जैए वो गूरुजी बहारा इसे किसी को नहीं मानते अर वो अब मेरी से ज़दा उनको मानते हैं और उनको बार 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 Fahrenheit आती है और मुझे बटरफ्राइज में दिखती रहती है तो सासंग जी मैं फिर ना अनुरादा अंटी ने अनौंस कर दिया अपने यूट्यूब पे कि ऐसे हम सब रूप देने लगे हैं और सब चीजे हैं तो मैंने का ठीक है क्योंकि मैं ना अच्छली इंस्टाग्राम पे किसी को टेक्स्ट करा था सेवा करते थे वो गुरुजी क तो मैंने उनको बोला था कि प्लीज मुझे ब्रैसलेट दे दो क्योंकि मैं गुरुजी को बोले थी मेरे पास गुरुजी एक भी ब्लैसिंग्स नहीं है सबके पास कितना कुछ होता है तो आप मानोगे अब ही मैं आपको दिखाती हूँ ये सबसे पहले तो ये और ये इसक ये ही सब रूप में को जादा दिखता था फोन में भी और ये ही सब रूप मेरे पास आया है ये ब्लैसिंग मुझे बेजी है गौरव जी ने जो इंस्टाग्राम पे है उनका पेज है कोई तो उन्होंने खुदी मुझे फोलो करा था और खुदी मैंसे बात शुरू करी त तो आप मानोगे मैंने ऐसे कोरियर का अपना अड्रेस बेज दिया कोरल के लिए और नंबर भेज दिया और उन्होंने मेरे घर पे ये पहुंचा दिया और मैं इतनी देर से सब रूप के लिए तरस्टी थी सब रूप भी आ गया मेरे पास फोन का और प्लैसिंस भी आगी उसके बारा नुरादा अंटी ने भी वो कर दिया अनौसमेंट तो संगर जी ये ब्रैसलेट मैंने डाला हुआ है यह नुरादा अंटी ने ही दिया मुझे टिम से अंटी एक घर पे छोड़ गए थे और एक ये भी मिला है मुझे आप देख सकते हो और इसके साथ साथ जल परशाद भी मिला था दो बोटल्स एक मैंने किसी के लिए मंगवाई थी एक मैंने अपने लिए मंगवाई थी क्योंकि वह भी बहुत बेमार रहते थी तो मैंने उनको भी दे दिया तो संगर जी इस टाइम मेरे पास इस ती सारी ब्लैसिंग्स हैं गुरू जी की एक देखे कि गुरू जी ने कैसे मुझे अपने साथ जोड़ना था क्योंकि मुझे प्रेंका भी कही जारी थी गुरू जी ने तुझे जोड़ना है तो संगर जी बात वहाँ पे आती है जब मैंने उनको चाय का भोग लगाया उसके बात से चीज़े ठीकों निश्रोगी मेरे पापा ने कभी ऐसे नहीं करा ये पहली बारी हुआ और मुझे बार-बार आती थी तेरे कार्दिया ने किसे ने किता तेरे उत्ते इद्दा ब्लाक मैजिक नेग्टिविटी संगर जी मैं इन सब चीजों को नहीं मानती लेकिन कहते है जब खुद पे बीटती है तो फिर इ मैंने देखा मैंने का नहीं घुरु जी मुझे इशारे दे रहे थे मैं समझ नहीं पा रही थी और वो मेरे साथ कितने सालों से जुड़े है मुझे समझ नहीं थी फिर संगर जी दीरे दीरे पापा ने खुदी बोलना शुरू किया कि मुझे खाना चाहिए और मैंने खाना खुद मांग के खाने लग पड़े सब दीर दीरी ठीक होने लग पड़ी और फिर बीच में वो इरिटेट ओर थे बड़ा चीजे सब चल रही थी और मैं बिमार रहती थी और संगजी जब से मैं यह पी रही हूं दीरे-दीरे मेरे पेन नहीं होती अब गुरुजी का शुकर ह और मैं स्ट्रेस नहीं होती है और में को पैनिकी प्रॉब्लम भी है वो भी थोड़ी-थोड़ी ठीक हो रही है मतलब एकदम से नहीं ठीक हो पाएगी दीरे-दीरे टाइम लगेगा जहां गूरी जी ने मेरे लिए इतनी ब्लैसिंग्स देजी वहां वो मेरे मेरे को ठीक भी क मुझे कभी मौर नहीं दिखे और उस दिन मुझे मौर भी दिखे और एक नहीं बहुत सारे मौर दिखे ऐसे ग्राउंड में और मैं जब मैंने इग्नॉर किया कि बटरफ्लाइ पर मैंने एक बार दिखी दो बार दिखी रास्ते में मेरे साथ साथ चल रही थी गाइब होगी है जैसे मैं यह सोचती है अपने माइन में साथ में वो वेटरफ्लाइ ऐसे मेरे खिड़की के साइड से आ जाती तो फिर मैं बहुत हरान हुई तो मैंने का फिर गुरुजी आप मेरे साथ ही चल रहे हो क्योंकि मेरी सिम चल नहीं रही थी मैं पंजाब की हूँ तो जम मुँ में सिम नहीं चल दी है तो मेरे पास सिम भी नहीं थी तो पता नहीं गुरुजी मेरे साथ ही गए उन्होंने मेरे को यह जल परशाद और यह ब्लैसिंग्स दिलवाई टिमसी अंटी से अनुरादा अंटी से और जम गई टिमसी अंटी ने मेरे को बहुत अच् मैं देड़े ठीक हो रही हूं I hope मैं बहुत अच्छी हो जाओंगी एक टाइम के बाद मेरी सारी प्रॉब्लम्स ठीक हो जाएंगी और सचसंग शेयर करने का मतलब यही था कि मेरी चीजे तो ठीक होनी शुरू हो गया आप भी गुरुजी को मानो आपकी बहुत सारी चीजे ठ ठीक होनी शुरू हो जाएंगी और मैं अब मेरे में इतनी कैपिविलिटी आगी है कि मैं अब हर चीज को बहुत स्ट्रॉंडली हैंडल कर लेती हुए तो पहले मैं डर जाती थी यार ऐसे कैसे हो गया क्योंकि बहुत सारी चीजे हैं मैं जो वीडियो में शेयर नहीं कर सकत हैं हाँ तेरे घर में ये प्रफॉम चल रही है इसको कैसे मतलब अब वह ही मेरे को रास्ता दिखा रहे हैं मैं अपना घर का हल करवाऊंगी ठीक होंगी क्योंकि मैडिसिन दो मेरे उपर असरी नहीं करती है मैं जब मैडिसिन काती हूं तब ठीक रहती हूं मेरे बैक में प मेरे मालका बहुत बहुत शुक्राना और जो लोग बोलते हैं कि गुरुजी फेक है तो गुरुजी फेक नहीं है वो सच में आते हैं और सच में आपकी हेल्प करते हैं आपको पता भी नहीं चलेगा वो कब आपके साथ आपकी हेल्प के लिए खड़े हो जाएंगे आपको न ताइम ईतती रहती है दिन में एक बार अनि रोज की और हमारे घर में कोई ऐसी घर पे रोज नहीं है मतलब गर के अंतर रोज का ऐसा कूछ से निया बिनिया जो उनको बार बार ऐसे व्र आती रहती है तो संगर जी बस आप से यही रिक्वेस्ट करती हूँ कि प्लीज गुरु जी को गलत मत बोलो और अनुरादा अंटी भी सही है अपनी जगा पे टीम से अंटी भी बहुत अच्छे है और दूसरी बात ये बताना भूल गई कि जब मैं घर आ रही थी ना ये जल परशाद लेके और ये ब्लैसिंग्स ग्यारा लेके तो आते टाइम भी वो सेम बटरफ्लाई मेरे साथ टिम से अंटी घर के बाहर से चुरू हुई थी मेरे साथ चलना और थैंक यू गुरुजी शुक्राना गुरुजी अनंतम अनंतम शुक्राना गुरुजी आपसे बहुत कुछ मिला है और आगे भी मिलता रहेगा मैं तो धन्य हो गई हूँ और थैंक यू सो माच और कोई भी मेरी बात आपको बुरी लगी हो तो प्लीज उसके लिए सौर जय गुरुजी शुक्राना गुरुजी अनंतम अनंतम शुक्राना